सर बहुत सारी लोगों को आज दिल की धड़कने बढ़ रही होंगी पहले बार हमने जो देखा पहले फेज में बहुत अच्छी पोलिंग होई थी नकसलेज में ये जो एरिया वो बहुत पीसफुल है ज्यादा जब पोलिंग होती है तो क्या खत्रे की घंटी बचती है सत्ता है लोगों का विश्वास भी लगता है जिल लोगोंने पहले बार मत दान का उपयोग मुंत दर शारे हो गया और बहुत युकर और अगले साल सबसे बड़ा दंगल होने वाला है सबसे में बढ़ा एलक्षन है सब जगा चारों तरफ जो काम हुआ जो सतर साल में 55 साल तक देश में राज करने वाले थे बस्तर के अंदर कभी मेडिकल कालेज नहीं खोल पाए वहाँ पर उनिवर्शिटी नहीं खोल पाए सरगुजा में कभी उनिवर्शिटी नहीं खोल पाए आज आपको लग रहा है कि इन 15 सालों में आपने इतना पलट दिया सब कुछ तस्वीर यहां की कि 5 साल का मौका इस बा कि अगरे नुक्सान होता है तो दोजार उनिस के लिए परसेप्शन बदल जाएगा वेप बदल जाएगा तुर यह अपनी बदेगे मोटी के नेति तो फिर देस में सरकार बनेगी यू रवन सिंग नेति नहीं चात्रिस गर्ण सरकार बनेगी अगी अग्वार्ण के लिए कि अग्वार्ण आप मेर्ण एमनी इफ चातिस dioरी नेतिक्तार बनेगी इंटीस ग्लिएट उन चात्रिस ग्वार्ण के वाजवाट भर्ण.कि वूल सुन तो घ्लिए सव吧. that may actually give some sort of tension. But yes, since it's a peaceful area, we're expecting a higher turnout than last year, than the previous time. But what all these political parties that are actually struggling, whether the jogi and main awati will play a spoiler for them, or a king maker.